वेलकम बेक स्टूडेंट्स इससे पहले की वीडियो में हमने एक कॉंप्लेक्स नंबर पाकफाइंडर की बुक से आपके फाइब क्वेशन को कम्प्लीट कर लिया था आज की अपने इस वीडियो में सिक्स्थ क्वेशन से हम आगे बढ़ेंगे तो देखते हैं सिक्स्थ सब्सक्राइब करते हैं आप राइपर एक गार्तर रिख्स नंबर जाएग स्ट्वेशन से नरी पार्ट अपर जैडियो में यह बहुतकर अमें अंडरूट थे पलस आयोटा बाइटो नितुर देख्वर फैव प्लस अंडर रूट 3 माइनस आयोटा बाई 2 रेस तो दबावर 5 तो यहां पर देखे हम यहां मैंसे आयोटा कॉमन ले लेंगे ऐसे कौश्चन हम पहले भी कर चुके हैं आयोटा कॉमन लेंगे यहां से तो क्या बनेगा देखे यहां पर तो हो जाएगा 1 और यहां पर हो जाएगा माइनस अंडर रूट 3 आयोटा बाई 2 रेस तो दबावर 5 और यहां से आयोटा कॉमन लेंगे तो यहां पर बनेगा माइनस वन माइनस अंडर रूट 3 आयोटा बाई 2 रेस तो दबावर 5 यहां से minus और common लेना पड़ेगा हमें minus और common ले लेंगे यहां पर बनेगा minus 1 plus under root 3 iota by 2 raise to the power 5 और यहां पर देखिए यह जब iota minus 1 बाहर आएगा तो minus 1 की power 5 तो 5 हो जाएगा और iota जब अंदर से बाहर लेंगे तो यहां पर आएगा iota raise to the power 5 यहां पर भी iota raise to the power 5 और यह हो जाएगा omega square की value omega square की power 5 और यह है omega की value minus iota 5 omega raise to the power 5 plus iota 5 और यह हो जाएगा omega 10 तो यहां पर देखिए z digit question में i5 क्या होगा आपका 4 तो values बन हो जाती है minus iota omega 5 यानि की omega square रहेगी value और यहां पर iota 5 क्या होगा आपका iota 4 1 के बराबर iota बचेगा omega 10 omega के बराबर रहेगा यहां से आगे बढ़ें z digit question minus i omega plus i omega square यहां पर square है यहां पर omega है हम यहां से iota common ले सकते हैं आपका हमने iota common ले लिया यहां से तो यहां पर बनेगा omega minus omega square अब यहां पर देखिए omega minus omega square omega की value क्या होती है आपके minus 1 plus under root 3 iota by 2 और omega square की value क्या है आपके minus 1 minus under root 3 iota by 2 तो यहां पर minus 9 अंदर ले जाएंगे तो दोनों values positive बन जाएंगी plus 1 plus under root 3 iota by 2 1 से 1 कर जाएगा आपका यदर आजाएगा 2 under root 3 iota by 2 that is equals to under root 3 iota तो यहां पर हम iota into under root 3 iota आपका value क्या आए जाएगा under root 3 iota सो किया जाएगा z equals to में minus under root 3 तो z की value क्या आई है आपकी minus under root 3 that means यहां पर imaginary part तो आपका है ही नहीं तो imaginary part क्या हो गया है इस particular question के लिए 0 हो गया तो option b is the correct answer next question क्या है इसका हमें argument निकालना है इस question के अंदर तो देखें यहां पर इसको हम ऐसे लिख लेंगे z equals to 1 upon under root 3 plus 1 plus iota root 3 upon under root 3 plus 1 हमें argument निकालने के लिए सबसे पर आलफा निकालना होता है imaginary part क्या है इसमें imaginary part है under root 3 upon under root 3 plus 1 और upon में real part क्या है 1 upon under root 3 plus 1 under root 3 plus 1 से under root 3 plus 1 कट जाएगा यहां पर 1 है तो क्या बचेगा 10 inverse under root 3 under root 3 की value 3 हो जाएगा 10 inverse under root 3 और under root 3 10 किस पर होता है आपका यह होता है 1060 पर तो 10 pi by 3 यह आ जाएगा alpha is equals to pi by 3 अब आपका जो complex number है देखिए यह भी positive यह भी positive that means यह आपका complex number z lies in first quadrant first quadrant में है और first quadrant में जो आपका theta that means argument होता है वो alpha के ही बराबर होता है तो इसमें theta क्या हो जाएगा आपका argument किसके बराबर हो जाएगा pi by 3 तो यह इसका answer क्या रहेगा pi by 3 option c is the correct answer तो देखिए next question क्या दे रखा है आपको z is equals to 1 plus under root 3 iota then a modulus of argument of z plus argument of z conjugate is equals तो हमें यहाँ पर argument of z निकालना होगा z क्या दे रखा है हमें 1 plus under root 3 iota तो यहाँ पर हम alpha निकालेंगे 10 inverse imaginary part under root 3 upon 1 तो यह किसके बराबर आएगा 10 inverse 10 pi by 3 10 inverse 10 हटेगा तो pi by 3 alpha की value आई pi by 3 और z किसके अंदर है आपका first quadrant के अंदर है तो फस्ट quadrant में ठीटा किसके बराबर होगा alpha argument alpha के ही बराबर होता है आपका तो argument क्या हो जाएगा यहाँ पर pi by 3 यह मिल गया argument of pi by 3 का mood आपका argument of z है यह argument of z का mood क्या हो जाएगा pi by 3 हमें z conjugate हमने property पढ़ रखी है अपनी argument of z conjugate किसके बराबर होता माइनस argument of z के बराबर होता है अपने नहीं पर ही है तो इसे यहाँ पर memorize कर लें argument of z conjugate किसके बराबर होता है माइनस argument of z के बराबर होता है आपका तो यहाँ पर देखें अब यह argument of z हमने भी निकाला तो argument of z conjugate किसके बराबर हो जाएगा minus pi by 3 हमें चाहिए इसका mode argument of z conjugate यह एक वस्टू में pi by minus pi by 3 का modulus यहाँ पर आजाएगा pi by 3 तो दोनों को air कर देते हैं argument of z का modulus plus argument of z conjugate का modulus यह एक वस्टू में pi by 3 plus pi by 3 तो यह कतना हो जाएगा 2 pi by 3 तो इसकी value क्या आई है 2 by by 3 2 pi by 3 is the correct answer चलिए अब देखतें next question क्या है आपका if a plus ib into c plus id into e plus if into z plus ih is equal to a plus iota b then a square plus b square into c square plus d square into e square plus f square into z square plus h square is equal to question mark किसके बराबर होगा आपका तो ज़रा ध्यान से देखें यहाँ पर a plus iota b यहाँ देरा का है a square plus b square आपका तो यहाँ पर समझें a square plus b square आपको कम मिलेगा यदि मैं a plus iota b की multiply कर दूँ उसके conjugate से उसके conjugate से multiply करेंगे तो आपको मिलेगा a square plus b square और c plus iota d की multiply करेंगे आप c उसके conjugate से तो यहाँ पर मिलेगा c square plus d square और ऐसे ही हम सब की multiply की conjugate से कर देंगे तो यह result मिल रहा है that means left hand side में हमने उसके conjugate से multiply कर दिया है तो right hand side में भी उसके conjugate से multiply कर देंगे तो यहाँ पर है a plus iota b into में a minus iota b तो यहाँ पर इसकी multiply के इसके वराबर आएगी a square plus b square तो a square plus b square option b is the correct answer next question what is the value of iota plus root 3 upon minus 1 plus root 3 raise to the power 200 iota minus root 3 upon iota plus 3 is to 2 3 raise to the power 200 plus 1 किसके बराबर होगा तो फिले स्पार्ट को ले लेते हैं पर iota plus root 3 by minus iota plus root 3 यहाँ पर समझे हम इसमें से उपर से iota कोमल ले लें उपर से iota कोमल लेंगे तो यहाँ पर आएगा आएगा आपका देखिसे 1 minus under root 3 iota इसमें से minus और कोमल ले ले लेते तो यहाँ पर plus का sign आ जाएगा नीचे से भी हम minus iota कोमल लेंगे आपका तो देखिसे यहाँ पर तो रहएगा minus 1 यहाँ पर आजएगा minus का under root 3 iota तो देखिए अब हम उपर नीचे 2 से आपकी और यह नीचे omega square की value है तो हम इसमें iota से iota कट गया उपर नीचे omega से multiply कर देते हैं तो यहाँ पर आएगा minus omega square into omega cube omega cube किसके बराबर होता आपका 1 के बराबर तो इसकी value आई है minus omega square इस वाले बनेगा 1 minus 1 plus under root 3 iota यह बन जाएगा आपका यहाँ तो 1 रहेगा और यहाँ पर minus sign आएगा 1 plus under root 3 iota नीचे यहाँ से भी iota common लेंगे आपका तो यहाँ पर iota 1 minus under root 3 iota अब देखे अंदर से हम minus sign common ले सकते हैं मैनस की मल्टिप्लाइ कर देते हैं, ऊपर मैनस ऐसा यहाँ जाएगा, मैनस 1 मैनस और रूट 3 आयोटा, नीचे ऐवटा, 1 मैनस और रूट 3 आयोटा, यहाँ पर ऊपर नीचे 2 से डिवाईड कर लेंगे, तो देखिया यहाँ पर, मैनस ऐवटा, यह किस की value है, Omega square की और यह value किसकी आप की? Omega की. तो Omega से एक power कट की, Iota से Iota माइनस Iota Omega. इस वाले part की value आई ठी minus Omega square और इसकी minus Omega. तो यहाँ पर minus omega square raise to the power 200 plus और यहाँ पर minus omega raise to the power 200 plus 1. तो यहाँ पर समझें, minus 1 की power even number तो यह positive बन जाएगा omega raise to the power 400 प्लस यहां पर omega raise to the power 200 प्लस वन आप देखिए उमेगा का अगए कि इस में हम 30 से डिवाइड करते हैं 30 से डिवाइड करेंगे तो यह इतनी बार चला जाएगा आपका 400 है इसको डिवाइड कर लेते हैं 30 से यह चला जाएगा रिमेंडर बचा 1 that means यहां पर बचेगा केवल omega plus 200 को जब हम डिवाइड करेंगे तो यह चला जाएगा आपका 18 2 यहां पर बचेगा omega square तो omega plus omega square plus 1 यह किसके बराबर होता है आपका minus 1 plus 1 is equals to 0 क्योंकि हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ रख किये 1 plus omega plus omega square किसके बराबर होता है 0 कि यहां से omega plus omega square की value निकालेंगे तो minus 1 minus 1 plus 1 किसके बराबर आगे 0 option B is the correct answer next question क्या है आपका यहां पर what is the value of minus under root minus 1 raised to the power 4 and plus 3 plus iota raised to the 41 minus iota raised to the minus 257 raised to the power 9 तो क्या value रहेगी इसकी तो समसे जरा यहां पर under root minus 1 किसके बराबर होता है आपका iota के बराबर तो इसकी पावर होगी 4 and plus 3 plus iota 41 4 से divide कीजिए जितना remainder बसता हो iota की power बचेगी 4 से divide किया remainder बचा 1 तो यहां पर बचेगा iota plus one upon में i257 ऐसा लेकलेंगे 257 को divide करेंगे जब हम 4 से तो क्या बचेगा यहां पर power बचेगी 1 remainder बचा 1 तो यहां पर आ जाएगा one upon iota raised to the power 9 अब यहां पर देखें minus iota की power 4 and और यहां पर आएगा minus iota की power 3 3 पलस आयोटा आयोटा से multiply करेंगे one upon iota into iota तो यह हुजाएगा यहां पर यहां पर यह क्या बनेगा आपका iota उपर तो आयोटा नीचे आयोटा सुकेट तो मैनस iota यहां जाएगा iota minus iota raised to the power 9 और यहां पर आएगा minus 1 की power 4 n तो यहां पर यहां पर यहां पर यह तो 0 हो गया इधर तो 0 बन गया अब minus 1 की power 4 n तो यहां पर तो power 1 हो जाएगी और iota की power 4 n मतलब ऐसा लिख सकते हैं iota raised to the power n to the 4 तो iota की power 4 ऐसा लिख सकते हैं iota 4 n तो यह वन हो जाएगा आपका पूरा 1 के बराबर हो गया यह वन बन गया और यह minus 1 यह माइनस रहेगा आपका और यहां पर माइनस रहेगा आयोटा क्यों किसके बराबर होता है माइनस आयोटा की प्लस जीरो इंटू में आयोटा माइनस बनेंस आयोटा किसके बराबर हो जाएगा आयोटा option c is the correct answer तो चलिए अब देखतें next question if the number is 1-1 आयोटा रहेगा रहेगा यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर ले जाएंगे वन पलस आयोटा का स्क्रीयर हो जाएगा बेखें यहां-पर रेसलाइटिशन एंट कर लेते हैं 1-1 आयोट अपर यहां-ब-1 2-1 ब बटाइगा प्लस आयोटा स्क्यर मैंस ढॉर्ट हाप आपोन नीचे हुजाएगा 1-ड औक स्क्यर इद एगया थे से कट जाएगा टो आयोटा अब दे केस की पवर न चल रही है पर यह हुजाएगा मैनस चू आईत रेजी तू रीजै पावर न थू से टू कट गया minus iota raise to the power n into 2 iota यहां से आ जाएगा minus 1 की power n और यहां पर 2 iota raise to the power n plus 1 क्या आ गया minus 1 raise to the power n into 2 iota raise to the power n plus 1 अब option क्या कह रहे है देखें यह कह रहा है कि is real and positive मतलब यह real भी होना चाहिए और positive भी होना चाहिए जब when is any integer जब हम n की value को कुछ भी रखेंगे कोई भी integer रखेंगे obviously नहीं यह positive नहीं होगा जरा यहां पर n की value 1 रखके देखे तो यह minus का हो जाएगा और यहां पर यह हो जाएगा n की value 1 रखी तो यहां पर जाएगा minus 1 यह 2 और यह आ जाएगा 1 plus 1 iota square minus 1 तो चलो 1 के लिए तो यह positive बन रहा है तो इसमें देखो 3 रखके देखते हैं 3 रखेंगे तो यहां पर आ जाएगा आपका minus 1, 2 और iota 4 यह हो गया minus का that means positive नहीं है आपका तो positive यह वाला option तो cancel हो गया तो odd वाला भी cancel हो जाएगा क्योंकि हमने अभी इसमें 3 रखाता 3 क्या होता है अपका एक और नंबर होता है तो यह भी नहीं रख सकते even और रखके देख लेते हैं यदि हम n को एक even integer लें तो क्या यह positive बन रहा है तो हमने n को ले लिया something यहाँ पर 5 ले लिया आयोटा सुकेर और आयोटा सुकेर किसके बराबर होता है माइनस के बराबर तो यह वैल्यू आई है माइनस 2 यहाँ पर भी यह negative है पॉजिटिव नहीं है तो यह option भी नहीं रहेगा option D is the correct answer आज की वीडियो में बस इतना ही इससे आगे के questions हम discuss करेंगे